स्रदा और विश्वास के साथ भगवान को जो जैसे भजता है भगवान भी उसको उसी भाव से भजते हैं सीता और राधा के जो प्राणधार पती थे कौसल्या और यसोधा के जो लाडले लाल थे सुग्रीव और अरजुन के जो सखा थे रावन और सिसुपाल के जो सत्रू थे वे ही भगवान इस कलीकाल में भी सुर, तुलसी, मीरा तथा नंददास आदी भगतों के सामने प्रत्य लिलाएं दिखलाई, भगवान सर्वत्र और सर्वदा विभू, व्यापक तो है ही परंदू, जहां प्रीम है, वहां वे भगतों के इच्छित स्वरूप में साक्षात प्रकट हो जाते हैं, प्रीमते प्रकट हुई मैं जाना, हमारा या दिन विश्वास है, और हम डंके की चोट से यह कह सकते हैं कि आज भी हम अनन्य प्रेम, अखंड विश्वास और अविचल स्रधा द्वारा परमात्मा को प्रकट साक्षात रूप में देख सकते हैं, उनसे रूबरू दो दो बाते कर सकते हैं और अपने जीवन को कृत कृत्य कर सकते हैं, आवशक्ता है दिन विश्वास और अटल प्रेम की। आज हम अपने पाठको को एक ऐसे ही भगती मती देवी का दिविचरित सुनाते हैं, जिसने प्रभू को पती के रूप में भजा और जिसे हरी ने अपनी पत्नी के रूप में अंगिकार कर लिया। वे बड़े ही आस्तिक और धर्मेष्ट पुरुस थे। वे हमेशा भगवान के भजन, हरी कीर्टन और नाम जप में नीरत रहते। उन्हें भगवान के सिवा और कुछ सुहाता ही न था। बड़ा ही रम्य उनका एक तुलसी का बाग था। वे नित्य प्रातकाल तुलसी के थाल में जल ढालते और तुलसी दल की ही माला बना कर भगवान का स्रिंगार करते। एक समय प्रातकाल जब वे घड़े में जल भर कर आलवाल में ढाकने गए कि वहाँ उन्हें एक परम मनुहर सिसु कन्या दिखलाई दी। भगतों का हर्दय सहच स्नेह मैं और होता है। उस छोटी लड़की को दीखकर उनका हर्दय उसने इसे भराया और वे उसे उठाकर घर ले आये। रात में उन्हें स्वपन में भगवान ने उस कन्या का सारा हाल बता दिया। वराहा उतार में मैंने प्रित्वी का उध्धार किया था तब प्रित्वी ने मुझ किर्तन तथा पत्र, पुस्प, फल, तोई की पूजा सरुप्रिय है। मुझे प्राप्त करने के लिए भक्त मेरे नाम और लिला का किर्तन करे और प्रेम भक्ती के साथ मेरी पूजा आर्चना करे। मेरी उसी बात को घृदय में धारन कर प्रित्वी इस कन्या के रूप में प्रकट हुई है और तुम्हारे घर में बस ना जाती है यदि तुम इस कन्या की सेवा करती रहोगे तो अवश्य ही परम पद को प्राप्त होगे ब्राम्हन ब्राम्हन इस कन्या को पाकर परम प्रसन्य हुई और यथा समय उसका जात कर्म कराया उसका नाम गोदा रखा गया समय पाकर कन्या सयानी हुई वो बड़े ही प्रीम से पुस्पो के हार गूथ दी और भगवान को चढ़ाती सदा प्रेम रस में सराबोर हुई हरी के नाम और लीलाओं का गान करती कन्या के बनाई हुई माला को लेकर विश्णो चित ब्रामन श्री रंगनाथ जी के मंदिर में जाते और अपनी हाथों माला चढ़ा दे एक बार गोदा ने तुलसी के बड़ी ही मनुहर माला बनाई माला बहुत ही सुन्दर थी उसने यह देखने के लिए कि देखे गले में यह कैसी सज़ती है अपने ही गले में उसे पहन लिया तदंतर वह दरपण में अपना मुख देखी रही थी कि विस्नुचित आ गये गोदा की माला को उचिस्ट होते देख उन्होंने दूसरी माला बना ली और उसे स्री रंगनाथ जी को पहना दिया परन्तु भगवान तो समर्पन और प्रेम के भूखे हैं उन्हें तो गोदा की उचिस्ट माला ही चाहिए थी गोदा वही वन माला पहने हुए भगवान स्री रंगनाथ जी के मंदिर में गई और भगवान के चर्णों में सास्टांग दंडवत करते हुए उसने सरवात्म भाव से अपनी को समर्पन कर दिया समर्पन जब सम्पूर्ण होता है तो देवता को स्विकार होता ही है अवशक्ता इस बात की है कि हिर्दय को प्रभू के चर्णों में चढ़ाते समय वह सर्वथा सोन्य, सर्वथा निरावरन रहे गोदा का मधूर और सम्पूर्ण समर्पन भला भगवान को अंगिकार क्यों न हो फिर्दय जब हरी के चर्णों में चढ़ा दिया जाता है तो फिर संसार की कोई भी चर्चा नहीं सुहाती जिसने अपने चित्त को मुझ में ही लगा दिया है वह मुझको छोड़कर ब्रह्मपद, इंद्रपद, चक्रवर्ती राज्य, सारी पृत्वी का या पाताल लोग का राज्य, योग की सिध्धियां अथ्वा मूक्ष आदी किसी की भी कामना नहीं करता गोदा भी अहरनिस प्रभू के प्रेम में माते फिरती एक दिन उसने अपने धर्म बितासे, बड़े ही अनुनय विनय के साथ दिव्व धर्मों तथा तिर्थ स्थानों के विश्यों में पूछा विश्नुचित्ट का चित्ट प्रभू के चरुनों का अनुरागी था ही वे बहुत प्रेम और स्रधा भरे सब्दों में अपनी बेटी से कहने लगे भगवान तो सर्वत्र ही सम रूप से विराज मान हैं उनका कभी कहीं भी आभाव नहीं हुआ परन्तु खास खास स्थानों में वे खास रूप में विराजते हैं उन्हीं में से कुछ ये है स्री वैकुंठ धाम में भगवान वशुदेव निवास करते हैं आमूद लोक में शंकरपन और बलराम रहते हैं प्रमूद लोक में प्रद्युमन और अनिरुद्ध का निवास है स्वेत दीप में छीर साई भगवान विश्णो निवास करते हैं बदरीवन में नर नारायन रहते हैं नीमसार में भगवान हरीकास थान है मुक्तिनात में भगवान सालगराम तथा साकेत अयोध्यापूरी में अपने भाईयों के सहीत मरियादा पुरुसुत्तम भगवान स्री रामचंदर जी रहते हैं मत्धुरा में भगवान यदुनाथ का निवास है और वे अपनी प्रपन्य भगतों के भव बंधन को छिन भिन कर देते हैं कासी पूरी में स्वेम भगवान विश्वनाथ विराजते हैं जो राम नाम का तारक मंतर देकर सभी को मोक्ष का अधिकारी बना देते हैं बरसाने नंदगाओं में नंद नंदन बसते हैं और वे ही दयामय प्रभू वरिंदावन विहारी आनंद कंद स्रीकृष्णे चंदर के नाम से वरिंदावन में निवास करते हैं काली दह में गोविन्द का निवास है और उन्हें ही गोवर्धन धारी, गिरधर लाल कहते हैं हरिद्वार में भगवान यदू पती और प्रियाग में भगवान वेनी माधो हैं गया में गदाधर और गंगा सागर में कपिल मुनी का वास है चित्रकूट में जगजन्नी सीता और लक्षमन के साथ महराथ स्री रामचंदरजी निवास करते हैं पंडरपुर में स्री विठल स्वामी हैं और दक्षिन में कावेरी के तट पर भगवान स्री रंगनाथ का वास है भगवान स्री रंगनात का नाम सुनते ही गोदा को प्रोमांच हो आया और उसकी आखों से भे मास्रूंगों की धारा तूट पड़ी उसने विहल होकर अपने इश्ट देव के संबंध में अधिक जानने की इच्छा प्रकट की तब विश्णों चित्त सुनाने लगे इश्वाकू के यग्जी की पूर्ती के लिए ब्रह्मा जी की प्राथना पर भगवान विश्णों वहां प्रकट हुए भगवान का साक्षातकार हो जाने पर इश्वाकू कृतार्त हो गए और ब्रम्हा की आग्या से वे सर्यू के तर्ट पर अयोध्या में तपश्या करने लगे तपश्या से प्रसन्न होकर ब्रम्हा ने इश्वाकू से वर मांगने के लिए कहा इश्वाकूओं ने यही वर मांगा कि भगवान विश्णू का यही अवध में अवतार हो और वे स्री रंगनाथ जी के रूप में उनके कुल दिव रहे ब्रह्मा ने उन्हें मुमांगा वर्दान दे दिया भगवान स्री रामचंदर जी जब लंका को जीत कर अयुध्या आए तो उनके साथ विभीशन भी बदा रहे थे वे जब लंका जाने लगे तो उन्होंने भगवान से कहा कि आपका वियोग मेरे लिए सर्वथा और सहनी है अता एव मुझे कोई ऐसी वस्तू दीजी जिससे मेरे हिर्दे को धीरजो विभीशन के अठल प्रेम को देखकर भगवान स्री रामचंदर जी ने उन्हें स्री रंगनाथ जी की प्रतिमा दी जब विभीशन कावेरी तट पर आये तो वे किसी दूसरे यग्य अनुस्ठान में सलनगन हो गए फिर भगवान स्री रंगनाथ जी ने लंका जाना औस्विकार कर दिया और विभीशन ने वही भगवान के मूर्ति स्थापित की विभीशन भगवान की पूझा अर्चना के लिए नित्य लंका से यहां आया करते थे भगवान स्री रंगनाथ का वर्नन सुनकर गोदा की उतकंठा और भी तिवर हो गए उसने पिता से भगवान की प्राप्ति का साधन पूझा अब गोदा के लिए एक छण का वियोग भी औसानिये था अब तो जिस ब्रकार हरी मिले वही बात गोदा को प्रियधी उसने मार्ग सिर्स का वरत किया एक रात में वह देखती है कि प्रभुजी स्वप्न में उससे मिलने आए हैं इस आनंद का क्या कहना वह उठी और भगवान को अकवार में बांधने चली ही थी कि वह छलिया खिस गए उसे तो तरसाने में ही आनंद आता है यहां पर मुझे एक किस्सा याद आता है जो मीरा मा थी वो अपनी पूर्वर जनम में श्री कृष्ण भगवान की भावी थी मतलब श्री कृष्ण भगवान के एक दोस्त थी उनकी पत्नी थी मीरा मा उस जनम में तो उनका नाम मुझे भी याद नहीं है चमा चाता हूं तो हुआ यह था कि एक बार कृष्ण जब छोटे ही थे तो वो उनको देखना चाते थे पहले क्या होता था कि इस त्री जो थी वो घूंघर में होती थी जनरली शादियोजाने के बाद तो जब घर आ रही थी तो घूंघर में थी और कृष्ण भगवान ना बहुत कोसिश कर रहे थे देखने के लिए कि भावी मा मुझे देखने दो, मुझे देखने दो, अपना चहरा मुझे दिखाओ, दिखाओ, देखने दो मुझे, और वो बार-बार नहीं दिखा रहे थी, छुपा रहे थी, उसके बाद एक समय आता है, जब भगवान कहते हैं, मतलब कृष्ण कहते हैं, वो बहुत और उसके बाद कृष्ण वहां से चले जाते हैं और फिर वो मीरा मा जो हैं वो एक पर पलट के देखती है उनको कृष्ण को जाते हुए और उनको समझनी आता है कि क्या बोला इन्होंने और उसके बाद जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि जब वो माता मीरा रूप में मीरा सरीर में जब आई तो वो कृष्ण के लिए कितना तर्पी थी कितना तर्सी थी जब आप मीरा मा की जीवनी सुनेंगे तब आपको पता चलेगा आपने कहीं सुना भी होगा मैंने भी अमसू ट्यूब चैनल पे डाला था तो यहां भी मैं फिर से जो व्रिहत रूप है मीरा मा की जीवनी का वो मैं डाल दूँगा तो मैं समझता हूँ कि आप लोग भी उस दृष्य को महसूस कर पाया होंगे जो मैंने आपको दिखाना चाहा कि कृष्ण भगवान देखने के कोसिस कर रहे हैं वो देखने नहीं देती हैं अपना चहरा और उसके बाद कृष्ण भगवान रूट के कहते हैं कि जा अब तू मुझे देखने के लिए तरसेगी भगवान की लिला ही तो ठीक है गोदा अमबा की जीवने पे आते हैं गोदा की विरह व्यथा बढ़ती ही गई उसी का कीरतन करती और उसी के धुन में डूबी रहती उसकी आँखों में, हरदय में, प्राण में, रोम रोम में स्री रंगनाथी जी ही चाहे हुए थे वो रोती और दहार मारकर च्छाती पीटती हे प्रियतम, हे प्रियतम स्वप्ण में आकर तुमने मिलने का जो उपक्रम किया है उससी तो मेरे भीतर की विरा आगनी और भी धदक उठी है यो तरपाने में तुम्हें कौन सा रस मिलता है एक छण भी तुम्हारे बिना रहा नहीं जाता हे देव, मेरे जीवन धन यदि मेरे प्राणों की इस आकुल तडप से तुम्हारा कठोर हृदय तनिक भी पसीजे तो अभी आकर मुझे अपने चर्णों में खीच कर ले चलो प्रभू, ओ मेरे प्राणधार सीता के सुध लेने के लिए तुमने समुद्र में पुल्मधवाया और रावन को माहर कर उसे अयोध्या लोटा लाए सिसुपाल का वध करके रुखमनी को अपनी सरन में ले लिया द्रौपदी, गज, गणिका और गुपियों की टेर सुन ली परन्तु मेरी ही बार इतना विलंब क्यों कर रहे हो मैं जानती हूँ कि मैं अपराधिनी हूँ परन्तु जैसी भी हूँ तुम्हारी हूँ तुम्हे मेरे प्राणवलब हरदेश्वर, जीवन सर्वस्व और अवलंब हो तुम्हें छोड़कर किसकी सरण में जाऊँ जिस प्रकार चकोर, चंदर्मा को और चातक, घंस्याम को चाहता है वैसे ही मेरा हरदेश्वर, तुम्हें देखने के लिए तड़प रहा है गोदा की अवस्था बढ़ चली और अब उसके स्वयंबर का समय आया विष्णुचित अपनी कन्या को लेकर कुरका नगर के विवा की सब तयारी हो रही थी परन्तु गोदा के मन में तो हरी भस बसे हुए थे और उसका हरदय प्रभु के लिए हाय हाय कर रहा था भगवान भक्त वच्सल है ये यथा मा, प्रपध्यनती, तास्य थैव, भजा में हम उनका वरत है इस समय तो गोदा की अवस्था ठीक वही थी जैसी मीरा की अथवा गूपियों की थी स्वयंबर का मंडब सजा हुआ था भक्त कल्पतरू, भगवान स्री रंगनाथ जी स्वयंबर की मनुवान्षा पूर्ण करने के लिए पधारी और उनके साथ सभी देवता अपनी वशन भूशनों से सज कर आए जैमाला लीकर गोदा सभा मंडप में पधारी गोदा का मंतु स्री रंगनाथ के प्रीम रस से छका हुआ था उसके हिर्दय में प्रभु जी की मोहिनी मूर्ती बसी हुई थी उसने जैमाल अपने प्राणाधार के गले में डाल दी देवताओं ने आनंद दुन्दुभी बजाई और आकास से पुस्विवरिस्टी होने लगी सुर्व, किन्नर, गंधर्व आकास में मधूर स्वर से गीत गाने लगे सूर्य और चंद्रमा चवर डुलाने लगे और पवंदिव पंखा करने लगे देवर्सी, महर्सी, जैचैकार करने लगे ब्रह्मा वेद पढ़ने लगे नगर की सुभा कैसे कही जाए भगवान ने विश्व कर्मा जी को आग्या दी की नए सिरे से इस नगर को बसाया और सजाय जाए बात ही बातों में सब तयार हो गया स्वयंबर के बाद विवाह का मंगलकार बड़ी धूम धाम से संपन्न हुआ स्री रंगनाथ ने गोदा का बानी ग्रहन किया और उमा के चारो और साथ बार भावरी की दोनों की आरती उतारी गई विवाह संपन्न हो चुकने पर सभी देवता अपने अपने वाहनों पर सिधारे तथा भगवान स्री रंगनाथ जी गोदा को लेकर अमर धाम को पधार गए लोगों को इस कथा में आश्यर या संका करने की कोई गुंजाइस नहीं है हो भगतन के भगत हमारे प्रभू की प्रतग्या है सरवात में समर्पन और अखंड प्रेम से सब कुछ साथ है हम संसारी जीवों के लिए जो असंभव प्रतीत होता है वो भगवान और उनके भगतों के लिए बहुत साधरन सी बात है क्योंकि भगवान, भगवान सब कुछ कर सकते हैं उन्होंने ही हमें बनाया है, हमने उन्हें नहीं बनाया बोलो भक्त और उनके भगवान की जै इस कथा को मैंने गीता प्रेस से प्रकासित होने वाले कल्यान से लिया है यह बहुत ही पुरानी पुस्तक है जो मेरे पास है तो उससे मैं आपको पढ़के सुना रहा था अगर आप लोगों के लिए संभव हो तो गीता प्रेस के वेबसाइट से जाके कल्यान अवश्य प्राप्त करे उसका तो मासिक भी आता है अगर आप चाहें तो फ्री में भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं और नहीं तो जो कल्यान मोटा टाइप पुस्तक है उसको आप लोगों को अवश्य खरीदना चाहिए गीता प्रेस नो प्रॉफिट नो लॉस पे काम करता है तो जितना जादा से जादा हो सके जो गीता प्रेस से प्रकासित होती है अध्यात्मिक पुस्तके हम सभी को पढ़नी चाहिए अगर हम अपने बच्चों का भविश्य बनाना चाहते हैं तो उन पुस्तकों को कम से कम घर में भी रखना चाहिए क्योंकि पुस्तक जब घर में होते हैं तभी आप पढ़ोगे अपने बच्चों को पढ़ाओगे कभी उनकी नजर जाएगी उस पे तो वो उसको लटके देखेंगे और कुछ भी एक लाइन भी पढ़ेंगे ना तो उनका जीवन बदल जाएगा तो आप सभी लोगों से विनम्र निवेदन है मैं गीता प्रेस के वेब साइट का लिंक भी आपको दे दूँगा और बहुत जगा मीजन पे भी आपके सहर में भी कही न कहीं गीता प्रेस का स्टॉल होगा तो वहाँ से जाके एक नियम बना लें कि प्रती महीना मुझे 100 रुपय का है या 50 रुपय का है कुछ पुस्तक खरीदना है गीता प्रेस से क्योंकि गीता प्रेस ने जो हम लोगों के लिए किया है जो सनातन धर्म के लिए जो बुरी विश्व के लिए किया है वो बहुत है हम कभी कभी उनका मुले नहीं चुका सकते कभी भी नहीं किसी जीवन में भी नहीं उन्होंने तो बहुत सारे PDF को ऐसे आसानी से उपलब्द करा दिया है, जिसे आप आसानी से डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं, लेकिन मैं आप सबुसे विनम्र लिवेदन करूँगा, एक बात मुझे याद आती है, एक प्रेमी भक्त हैं, गणेश शिनोई नाम है उनका, तो अस्ट्रेलिया में रहते हैं, तो उन्होंने मैंजे मैसेज किया था, कि मैंने गीता प्रेस को मेल किया है, उनका रिपलाई भी नहीं आप आ रहा है, तो क्या आप मुझे बुक भीच सकते हो, तो मैंने बोला कि अस्ट्रेलिया भीजने में तो बहुत जादा कुरियर च चुका सकते, तो मुझे वो बुक ही चाहिए, जो भी कुरियर चार्ज लगे, तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें दे दूँगा, तो तुम मुझे बुक भेज़ दो, तो वहां से भी मुझे फ्रेरना मिला कि ऐसे से भक्त भी हैं दुनिया में, जो गीता प्रेस को ऐसे सपोर कर रहे हैं, वो ऐसा नहीं है कि वो बहुत financially बहुत strong है, लेकिन उनका दिल बहुत बड़ा है, तब भी उन्होंने मुझे कहा कि नहीं, तुम सारे बुक मुझे भेज़ दो, और मैं जितना भी कुरियर चार्ज लगेगा, जो भी वो लगेगा, मैं सारा चार्ज तुम्हें दे दूँगा, तो इसलिए मैं आप लोगों से विनम्र निवेदन करता हूं कि हम भारत में रते, आसानी से हमारे लिए ये सब उपलब्ध है, तो कृप्या इन पुस्तकों को अपने घर में रखे, एक लाइबरी बनाईए, या फिर जहां पर आप पूजा पाठ करते हैं, आप इस गीता पुस्तकों को अच्छे से रखे, मैं विश्वास दिलाता हूं कि अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे बहुत तेजस्वी हो, तो बस गीता पुस्तक के घर में रखने से ही हो जाएगा, अब इसमें लॉजिक मत लगाएगा कि पुस्तक रखने से क्या हो उसको पढ़ने से होगा आप पहले पुस्तक रखो तो उसके बाद तो उसका चमतकार देखो और एक और बात मैं कहना चाहूंगा गीता प्रेस हनुमान प्रशाद पुद्दार जी और हनुमान प्रशाद पुद्दार जी को कौन प्रेड़ना दे रहे थे लिखने का ने आडियो भी बनाया है जो लोग नियमित रूप से सुनते हैं उन्हें वो किस्सा अवश्य मालूम होगा और मैं आप से चाहता हूं कि एक बार आप कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको वो किस्सा याद है या नहीं जिसमें एक माता जी हनुमान प्रशाद पुद पीजेगा ठीक है तो आगे भी मैं कल्यान से ही बहुत सारी चीज़े आप लोगों के लिए लाता रहोंगा और एक और विनम्र निवेदन है ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इन बातों को सेर कीजिए अगर आप वीडियो सेर कर सकते हैं तो कीजिए नहीं तो जो भी आप पास कभी आप बैठती हैं तो लोगों से बाती कीजिए चर्चा कीजिए सत्संग कीजिए आपको बहुत लाब होगा बहुत बहुत प्रणाम आप सबों को कर सकते हैं